हेलो एंड welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Excel को लेकर के है और Microsoft Excel में क्या सीखेंगे आइए आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं, ये थोड़ा इसे मैंने हाईलाइट कर दिया है, ये जो सेल है इसे मैंने हाईलाइट कर दिया है, ये देख सकते हैं। यहाँ पर कलर भी एक लगा देता हूँ बैकग्राउंड पे ताकि आपको पता चलता रहे कि यहाँ पर जो हम टाइप करेंगे वो हमें इस, इस रेंज में, ये जो देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये रेंज आप देख लीजिए, इसी रेंज में वो डेटा होगा और वो पूरी तरह से हाईलाइट होता हुआ नजर आएगा। जब हम टाइप करेंगे वहां पर तो यहाँ पर डेटा हमारा पूरा हाईलाइट हो जाएगा। कुछ ऐसी व्यवस्था हमें चाहिए। अब एक बड़े बड़ा डिटेल हो आपके पास, जैसे मान लीजिए ये तो दो चार दस नाम है, लेकिन आपके पास एक बड़ी रेंज हो प्रोडक्ट्स की और उसमें आपको इस तरह का काम करना हो तो आप ये, ये तरीका आजमा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे टाइप करते हैं। लाइक यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ कीबोर्ड, लाइक ये देखिए, ये मैंने टाइप किया कीबोर्ड कुछ इस तरीके से, और जैसे ही कीबोर्ड टाइप करके एंटर प्रेस करूंगा तो आप देखेंगे कि कीबोर्ड अपने आप पूरा हाईलाइट हो जा रहा है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे कुछ और टाइप करता हूँ, लाइक ये हटा दिया हमने और एंटर प्रेस किया तो अभी ये हाईलाइट जो हुआ था वो हट जाएगा अपने आप। ठीक है, अब यहाँ पर आता हूँ, फिर से मैं टाइप करता हूँ यहाँ पे लैपटॉप, लैपटॉप, ठीक है, तो ये मैंने लैपटॉप सेलेक्ट किया, एंटर प्रेस किया, तो ये देखेंगे कि लैपटॉप हाईलाइट हो जा रहा है। तो ये मैंने कैसे किया, ये चलिए ये समझ लेते हैं, एक दूसरी शीट में ले लेता हूं और यहां पर आपको बताता हूं इसके बारे में। ठीक है, तो ये डेटा हमने ले लिया है। आपके पास रेंज बड़ी हो तो आप वहां तक का पूरा डेटा सेलेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, अब सपोज कीजिए यहां पर ये जो है हिस्सा मैं इसे हाईलाइट कर देता हूं, लाइक ये जो है, ये जो है यहां पर मैंने इसे हाईलाइट कर दिया। अब यहां पर देखेंगे तो यहां पर हम जो भी लिखें उसमें लिखने से और एंटर प्रेस करने से ये यहाँ का रेंज जो है हाईलाइट हो जाए रिलेटेड प्रोडक्ट्स का। ठीक है, तो ऐसा हम चाहते हैं, तो ऐसा कैसे होगा, चलिए ये समझते हैं। सबसे पहले तो ये पूरा डेटा सेलेक्ट कर लीजिएगा, एक्सेप्ट हेडिंग, ये इस तरीके से हमने सेलेक्ट किया, इस तरीके से इसे सिलेक्शन में ले लेना है। मान लीजिए नीचे और बढ़ाना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। तो इतना रेंज हम अभी ले लेते हैं सिलेक्शन में, जैसा कि देख सकते हैं आप। अब ये सिलेक्शन में लेने के बाद कहाँ जाना है आपको, कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाना है। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में ये सारे आ, आ, आपको चीजें नजर आएंगी। यहां पर जाने के बाद आपको न्यू रूल पे जाना है और न्यू रूल पे जाने के बाद use a formula to determine which cells to format, इस पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहां पर एक फॉर्मूला अप्लाई कर लीजिए, इज इक्वल टू लगाइए और इस जहां पर आपको डेटा रखना है, जहां पर आपको टाइप करना है वो रेंज सेलेक्ट कर लीजिए, बराबर करिए और यहां पर ये पहला, ये जो हेडिंग को छोड़ करके पहला सेल है इसको आप कर लीजिए सेलेक्ट और ये डॉलर हटा दीजिए, मींस कि ये चेंज होता रहेगा, कहने का मतलब ये है। ठीक है, और जो भी कलर आपको पसंद हो वो कलर आप लगा सकते हैं। लाइक यहाँ पे येलो कलर कर देता हूं मैं और यहाँ से ओके कर देता हूं और ओके करने के बाद यहाँ से भी कर दीजिए ओके, बस काम हो गया। अब पता कैसे चलेगा हमको, तो यहाँ पर टाइप करते हैं कुछ, लाइक यहाँ पर मैं टाइप करता हूं R R A M, ये लिख दिया रैम। जैसे ही रैम लिखा तो रैम की पूरी रेंज हाईलाइट हो गई है, देख सकते हैं। अगर मैं अगर मैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पर मैं चेंज कर रहा हूं, ये मैंने हटा दिया और एंटर जैसे ही प्रेस करूंगा तो वो हाईलाइट हुई रेंज गायब हो जाएगी, ठीक है। और फिर यहां पर आता हूं, यहां पर मैं टाइप करता हूं सीपीयू, ठीक है, तो ये लिखा सीपीयू। तो जैसे ही सीपीयू लिखा और एंटर प्रेस किया तो देखेंगे कि सीपीयू वाली पूरी रेंज हाईलाइट हो जाएगी, ओके। तो ये बड़ा ईजी है, आसान है। अगर आप चाहे तो इस रेंज को बढ़ा भी सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहां पर ये रेंज जो है मैं बढ़ा करके सेलेक्ट कर लेता हूं, इतना रेंज सेलेक्ट कर लेता हूं, ठीक है। इतना रेंज सेलेक्ट करने के बाद क्या करते हैं, वापस से चलते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग पर। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में न्यू रूल और न्यू रूल के बाद वापस से वही use a formula to determine which cell to format. तो बस यहां पर क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद इज इक्वल टू का निशान लगाइए। इज इक्वल टू निशान लगाने के बाद, इज इक्वल टू का निशान लगाने के बाद यहाँ पे सीपीयू ये वाला यहीं पे हम टाइप करेंगे, चूंकि इसीलिए मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूं। इज इक्वल टू लगाइए और इज इक्वल टू लगाने के बाद इसको सेलेक्ट कर लीजिए। बस रो के पहले का डॉलर हटा दीजिए, काम हो जाएगा बहुत ही इजीली। और यहां से फॉर्मेट पे जाकर के अब कलर मैं बदलता हूं, पहले जो कलर रखा था वो वाला कलर हटा दूंगा, दूसरा कलर लगाऊंगा, ये वाला कलर लगा देते हैं और यहां से ओके करके इसको भी ओके कर देते हैं, ठीक है। तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे सीपीयू है तो आप पाएंगे कि यहाँ पे सीपीयू जो है उसी कलर में हाईलाइट हो गया है, देख सकते हैं। अब यहां पर कोई नाम मैं टाइप करता हूं, ठीक है, जैसे मान लीजिए मैं टाइप करता हूं माइक्रोफोन, ठीक है, तो ये लिखा मैंने माइक्रोफोन कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये लिख दिया माइक्रोफोन और माइक्रोफोन की कीमत लिख दी यहाँ पे पांच सौ रुपए, ठीक है। तो ये लिख दिया, एंटर प्रेस किया। आप देखेंगे कि यहां पर अगर मैं माइक्रोफोन टाइप करता हूं, ये रेंज तो हमने ली है बाद में सिलेक्शन में, ठीक है, लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ पे अगर मैं टाइप करता हूं माइक्रोफोन, जैसे कि मैं टाइप कर रहा हूं, और जैसे ही टाइप करके एंटर प्रेस करूंगा तो आप देखेंगे कि माइक्रोफोन हाईलाइट हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से कोई भी आप देख सकते हैं, कोई भी आप ट्राई कर सकते हैं। लाइक अगर मैं यहाँ पे टाइप करता हूं माउस, ठीक है, माउस MOUSE, तो I am going to write here mouse MOUSE, ये हो गया। एंटर प्रेस किया तो माउस वाली रेंज जो है पूरी हाईलाइट हो जाएगी। कैसी लगी ये ट्रिक मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Thank you for watching this video.